नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे Electrician Theory के 1500 MCQs सीरीज का ऑनलाइन टेस्ट नंबर 36 के बारे में। 35 पहले अपलोड हो चुके हैं, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें अपन ने 1000 तक के क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। आज की इस वीडियो में अपन आगे के क्वेश्चंस को देखेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1001 है, EHV संचरण में निम्नलिखित में से कौन सा इंसुलेटर प्रयोग किया जाता है? एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज संचरण लाइन होती है, उसमें कौन सा इंसुलेटर प्रयोग किया जाता है? Pin insulator, strain insulator, shackle insulator या डिस्क इंसुलेटर। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज संचरण लाइन में कौन सा इंसुलेटर प्रयोग में लिया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। फटाफट से राइट आंसर बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डिस्क इंसुलेटर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, अति वोल्टता संरक्षण हेतु किस प्रकार का प्रतिरोधक प्रयुक्त होता है? ऑप्शन ए दे रखा थर्मिस्टर से, वेरिस्टर से, सेंसिस्टर से या माइक्रोवोल्ट। तो इनमें से अति वोल्टता संरक्षण के लिए किस प्रकार का प्रतिरोधक प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वेरिस्टर्स। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, लंबी दूरी की लाइनों हेतु वोल्टता का मापन होता है। वोल्टता में, मिली वोल्ट में, किलो वोल्ट में या माइक्रो वोल्ट में। तो लंबी दूरी की लाइनों के लिए वोल्टता का मापन किसमें होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा किलो वोल्ट में होता है। किस, किसमें होता है? किलो वोल्ट में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, उच्च वोल्टेज संप्रेषण लाइनों में सर्वाधिक ऊपरी चालक कौन सा होता है? सबसे ऊपरी तार होता है चालक, वह कौन सा होता है? आर फेज चालक, वाई फेज चालक, बी फेज चालक या भू चालक। तो इनमें से उच्च वोल्टेज संप्रेषण लाइनों में ऊपरी तार, सबसे ऊपरी तार कौन सा होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से कमेंट कीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा भूचालक होता है, अर्थात अर्थिंग तार होता है सबसे ऊपरी तार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, लूप परीक्षण किससे जानने के लिए प्रयुक्त होते हैं? केबल का भूदोष, शॉर्ट सर्किट दोष, केबल का गोलीय एवं शॉर्ट सर्किट दोष दोनों या ओपन सर्किट दोष। तो लूप परीक्षण किससे जानने के लिए प्रयुक्त होते हैं? राइट आंसर हो जाएगा केबल का गोलीय एवं शॉर्ट सर्किट दोष दोनों। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला क्वेश्चन दे रखा है बी डबल ई क्या है, अर्थात बी डबल ई का फुल फॉर्म बताना है। तो फटाफट से बताओ इसका फुल फॉर्म क्या होता है, बी डबल ई का फुल फॉर्म क्या होता है, फटाफट से कमेंट कीजिए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। क्या होता है? ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन दे रखा, मनुष्य के हाथ से पैर के बीच प्रतिरोध कितना होता है? सौ से दो सौ ओम, चार सौ से छह सौ ओम, एक हजार ओम या इनमें से कोई नहीं। तो मनुष्य के हाथ से पैर के बीच का प्रतिरोध बताना है कितना होता है, हाथ से पैर के बीच का। फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से। तो दोस्तों हाथ से पैर के बीच में होता है चार सौ से छह सौ ओम। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक सोडियम वेपर लैंप में आरंभ में सोडियम खालिस्तान में होता है, वाष्प अवस्था में, गैसीय अवस्था में, ठोस अवस्था में या द्रव अवस्था में। तो किस अवस्था में होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ठोस अवस्था में होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा कंड्यूट का वर्गीकरण नहीं है? इनमें से कंड्यूट का वर्गीकरण कौन सा नहीं है? दृढ़ कंड्यूट, पतली भित्ति कंड्यूट, मोटी भित्ति कंड्यूट या नम्य कंड्यूट। तो इनमें से कंड्यूट का प्रकार कौन सा, वर्गीकरण कौन सा नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मोटी भित्ति कंड्यूट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, तड़ित निरोधक खालिस्तान के बीच जुड़े होते हैं, पोल और फेज के बीच, भूमि और फेज के बीच, फेज और फेज के बीच या भूमि और पोल के बीच। तो तड़ित निरोधक होते हैं वे किसके बीच जुड़े होते हैं? राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा भूमि और फेज के बीच जुड़े होते हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, ताप उपकरण विद्युत धारा के किस प्रभाव पर आधारित होते हैं? रासायनिक प्रभाव, होल प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव या ऊष्मीय प्रभाव। तो ताप उपकरण होते हैं वे विद्युत धारा के किस प्रभाव पर आधारित होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊष्मीय प्रभाव पर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक डीसी मोटर पूर्ण भार पर 1725 आरपीएम और शून्य भार पर 1775 आरपीएम पर चलती है, तो गति नियमन क्या होगा? स्पीड रेगुलेशन निकालना है तो कितना प्रतिशत होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से इसको हल करके बताइए, फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इस गति नियमन ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होगा?
नो लोड गति माइनस फुल लोड गति बटे फुल लोड गति गुणा सौ। प्रतिशत में निकालेंगे तो किससे गुणा करेंगे, सौ से। तो नो लोड गति कितनी दे रखी है, सत्रह सौ पिचहत्तर आरपीएम और फुल लोड गति सत्रह सौ पच्चीस आरपीएम। तो इसको हल कर लेते हैं तो सत्रह सौ पिचहत्तर माइनस सत्रह सौ पच्चीस बटे सत्रह सौ पच्चीस गुणा सौ। क्या करेंगे, इसको हल कर लेंगे तो सत्रह सौ पिचहत्तर में से सत्रह सौ पच्चीस निकालेंगे तो कितना बचेगा, पचास। तो पचास बटे सत्रह सौ पच्चीस गुणा सौ, इसको हल कर लेंगे इस प्रकार से। तो जब इसका भाग इसमें देंगे तो राइट आंसर इसका कितना हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, correct answer हो जाएगा दो पॉइंट नौ प्रतिशत, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है किस प्रकार की मशीनों में तरंग कुंडली को प्राथमिकता दी जाती है। ऑप्शन ए दे रखा निम्न विद्युत धारा और निम्न वोल्टेज, बी दे रखा निम्न विद्युत धारा और उच्च वोल्टेज, सी दे रखा उच्च विद्युत धारा और उच्च वोल्टेज, डी दे रखा उच्च विद्युत धारा और निम्न वोल्टेज। तो तरंग कुंडली को प्राथमिकता दी जाती है किस मशीनों में दी जाती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों जो तरंग कुंडली होती है उसको प्राथमिकता दी जाती है निम्न विद्युत धारा और उच्च वोल्टेज के लिए, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा वितरण ट्रांसफार्मर होते हैं, वितरण ट्रांसफार्मर होते हैं वे कि, कि, किस रेटिंग पर होते हैं। ऑप्शन ए दे रखा 500 केवीए से कम रेटिंग वाले स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, बी दे रखा 500 केवीए से अधिक रेटिंग वाले स्टेप अप ट्रांसफार्मर, सी दे रखा 500 केवीए से कम रेटिंग वाले स्टेप अप ट्रांसफार्मर, डी दे रखा है 500 केवीए से अधिक रेटिंग वाले स्टेप अप ट्रांसफार्मर। तो वितरण ट्रांसफार्मर कैसे ट्रांसफार्मर होते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 500 केवीए से कम रेटिंग वाले स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होते हैं, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा कोरोना हानि किस पर निर्भर करती है, स्वच्छता, मौसम की स्थिति, ये वह भी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोरोना हानि किस पर निर्भर करती है? तो दोस्तों यहाँ स्वच्छता और मौसम की स्थिति दोनों पर निर्भर करती है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है गीजर का थर्मोस्टेट परिसर क्या है। गीजर होता है उसका थर्मोस्टेट परिसर बताना है। ऑप्शन ए दे रखा शून्य डिग्री सेल्सियस से अस्सी डिग्री सेल्सियस, बी दे रखा बत्तीस से अट्ठासी डिग्री सेल्सियस, सी दे रखा है बीस डिग्री से अस्सी डिग्री सेल्सियस, सी डी दे रखा है बत्तीस डिग्री से सौ डिग्री सेल्सियस। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा, गीजर का थर्मोस्टेट परिसर कितना होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बत्तीस डिग्री सेल्सियस से अट्ठासी डिग्री सेल्सियस, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन दे रखा है, जब एक लेड एसिड बैटरी को उच्च करंट से आवेशित और निरावेशित किया जाता है तो क्या घटित होता है? जब एक सीसा संचायक बैटरी को उच्च करंट से आवेशित या निरावेशित अर्थात चार्जिंग या डिस्चार्जिंग किया जाता है तो उसमें क्या घटित होता है? ऑप्शन ए दे रखा है सल्फेशन, बी दे रखा है अवसादन, सी दे रखा है क्षरण, डी दे रखा है बकलिंग। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों उसमें बकलिंग दोष उत्पन्न होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक नियॉन साइन ट्यूब की अधिकतम लंबाई हो सकती है, कितनी हो सकती है? पाँच मीटर, छः मीटर, आठ मीटर या दस मीटर। तो एक नियॉन साइन ट्यूब की अधिकतम लंबाई कितनी हो सकती है? मैक्सिमम लंबाई कितनी हो सकती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच मीटर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, केबल के जोड़ों के लिए लक्स किस सामग्री से बने होते हैं? टिन व पीतल से, टिन व निकिल से, चांदी और तांबा से या एल्यूमिनियम और तांबा से। तो केबल के जोड़ों के लिए लक्स किस सामग्री के बने होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा एल्यूमिनियम और तांबा से। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, आमतौर पर एक फेज वाली मोटर में किस प्रकार की वाइंडिंग का प्रयोग किया जाता है? एक फेज वाली मोटर होती है उसमें कौन सी वाइंडिंग प्रयोग में ली जाती है? Basket type, chain type, diamond type या कॉन्स्ट्रिक टाइप। तो इनमें से कौन सी टाइप की वाइंडिंग की जाती है आमतौर पर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉन्स्ट्रिक वाइंडिंग। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, परमाणु बिजली उत्पादन संयंत्र का ईंधन है। इनमें से परमाणु बिजली उत्पादन या संयंत्र है उसमें ईंधन कौन सा है? कोयला, डीजल, पानी या यूरेनियम। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों परमाणु बिजली उत्पादन संयंत्र के लिए ईंधन होता है यूरेनियम। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, हाई स्पीड इस्पात में कार्बन का प्रतिशत होता है, अर्थात कार्बन कितना प्रतिशत होता है? शून्य पॉइंट एक से शून्य पॉइंट पाँच प्रतिशत, बी दे रखा शून्य पॉइंट पिचहत्तर से एक प्रतिशत है, सी दे रखा एक से दो प्रतिशत, डी दे रखा एक पॉइंट पाँच से दो पॉइंट पाँच प्रतिशत। तो हाई स्पीड इस्पात में कार्बन का प्रतिशत कितना होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य पॉइंट पिचहत्तर से एक प्रतिशत के बीच। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, पावर फैक्टर का अधिकतम मान हो सकता है, कितना होता है? शून्य, इकाई, इकाई से अधिक या इकाई से कम। तो पावर फैक्टर होता है शक्ति गुणांक, उसका अधिकतम मान कितना हो सकता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इकाई होता है। अधिकतम मान कितना होता है? इकाई। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से किस सेल का कार्यकाल सबसे लंबा होता है? इनमें से कौन, कौन सा सेल है जिसका कार्यकाल सबसे लंबा होता है? शुष्क cell, mercury cell, silver oxide cell या लिथियम सेल। तो इनमें से किस सेल का कार्यकाल सबसे लंबा होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा लिथियम सेल का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक थर्मोकपल उपकरण खालिस्तान पर काम करता है, किस पर काम करता है? पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव पर, चुंबकीय प्रभाव पर, रासायनिक प्रभाव पर या प्रकाश प्रभाव पर। तो एक थर्मोकपल उपकरण होता है वह किस सिद्धांत पर काम करता है, किस प्रभाव पर काम करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव पर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। Thank you.